पूर्वी Delhi के न्यू Ashok Nagar इलाके में एक बिल्डिंग अचानक झुक गई और इस वक्त क्या तस्वीरें हैं, क्या ताज़ा हालात है, ये ग्राउंड ज़ीरो से मैं आपको दिखा रही हूँ। और मेरे सहयोगी दुर्गेश इस वक्त कैमरा ऑन किए हैं और सामने आपको चार मंजिला एक इमारत नज़र आ रहा होगा। ये बिल्डिंग दरअसल कैमरे पर हो सकता है आपको साफ तस्वीर पता नहीं चले कि कहाँ से ये बिल्डिंग जो है वो झुका है। हालांकि अगर मैं आपको समझा सकूं तो दूसरी बिल्डिंग जो इसके सटे हुए हैं उस दोनों के बीच में गैप बढ़ गया है और ये सुबह ही नोटिस किया गया है। जो लोग इसमें रहते थे उन लोगों ने नोटिस किया कि दो बिल्डिंग के बीच का जो गैप है वो अचानक बढ़ गया है, यानी बिल्डिंग एक तरफ झुक गई है। और उसके बाद अचानक इस दरार को देखने के बाद जो लोग इसमें रहते थे, जो जो भी परिवार इस बिल्डिंग में रहता था, उन लोगों ने घर खाली किया और बगल में कहीं और शिफ्ट हो गए हैं। और इस वक्त यहाँ हालात ये है कि इस बिल्डिंग को फ़िलहाल एक टेम्परेरी तौर पर रोकने के लिए, मजबूत करने के लिए टिका रहे ये बिल्डिंग, इसलिए वेल्डिंग कर कर करके इसको रोकने की कोशिश की जा रही है। और इस वक्त आपको कहीं जो वर्कर्स हैं वो नज़र आ रहे होंगे जो काम में लगे हुए हैं। पुलिस की तरफ से ये जो पूरा इलाका है इसको कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है और दोनों तरफ आपको बैरिकेड्स नज़र आ रहे होंगे, यानी कि यहाँ पर जो कॉमन लोग हैं वो नहीं आ सकते हैं जब तक ये काम पूरा नहीं हो जाता। अब बिल्डिंग झुकना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि इस आसपास में Ashok Nagar में रिहायशी इलाका है। ऐसे में आपको कई घर नज़र आ रहे होंगे, कई बिल्डिंग्स जो एक दूसरे से सटे हुए हैं और इससे ख़तरा हो सकता है। इस आसपास में जितनी बिल्डिंग, चूँकि ये पूरा का पूरा जो इलाका है ये यहाँ लोग रहते हैं, जाहिर सी बात है न्यू Ashok Nagar का ये वो रिहायशी इलाका है जहाँ पर एक बिल्डिंग से दूसरे बिल्डिंग सटे हुए हैं और ऐसे में एक बिल्डिंग का झुकना सवाल खड़े करता ही है, ये चिंता का विषय है। और यही वजह है कि दिल्ली पुलिस दोनों तरफ जो है बैरिकेड लगा करके फिलहाल फौरी तौर पर काम कर रही है। पूर्वी Delhi के न्यू Ashok Nagar इलाके में एक बिल्डिंग अचानक झुक गई है और इस वक्त क्या ताज़ा हालात है ये सीधी तस्वीरें मैं आपको ग्राउंड जीरो से दिखाऊंगी। मेरे सहयोगी दुर्गेश के कैमरे से आप देख सकते हैं ये चार मंजिला वो इमारत है जिसके सभी गेट्स आपको बंद नजर आ रहे होंगे क्योंकि सभी लोगों ने घर खाली कर दिया है। ये बिल्डिंग अचानक आज शाम को झुक गई। तस्वीरों में शायद आपको साफ पता नहीं चले, दरअसल इसके ठीक बगल में जो एक आपको बिल्डिंग नज़र आ रही होगी उस दोनों बिल्डिंग के बीच में दरार यानी गैप बढ़ गया है और इसको इस घर में रहने वाले यानी इन सभी फ्लैट्स में रहने वाले लोगों ने नोटिस किया, जिसके बाद जानकारी दी गई और तत्काल लोगों ने खाली किया। चार मंजिला इमारत, नीचे एक दुकान भी थी और दुकान भी खाली कराया गया है। और इस वक्त ताज़ा हालात ये है कि इस बिल्डिंग की के जो पिलर्स हैं उसको परमानेंट तौर पर तो नहीं लेकिन अस्थायी तौर पर ही उसको रोकने के लिए यानी बिल्डिंग टिका रहे इसलिए ये आपको नज़र आ रहा होगा वेल्डिंग करके इसको रोकने की कोशिश की जा रही है। इस इलाके में चूंकि ये रिहायशी इलाका है न्यू Ashoknagar का, तमाम बिल्डिंग्स आपको एक दूसरे से सटे हुए चिपके हुए नज़र आ रहे होंगे और खाली करा दिया गया इस पूरे इलाके को, यानी कि जहां पर बिल्डिंग झुकी है उस आसपास में आपको लोग दूर में नज़र आ रहे होंगे। पुलिस ने दोनों तरफ के रास्ते, दाईं और बाईं तरफ के रास्ते बैरिकेड कर दिए हैं और यहाँ दुकानें भी हैं, आसपास में घर भी है और ऐसे में लोगों के लिए क्या ये सुरक्षा का विषय है, मैं एक बार जानना चाहूँगी यहाँ पर जो लोग मौजूद हैं उनसे। आपका क्या नाम है?
शंकर।
शंकर, आप यहीं रहते हैं सामने में।
जी हाँ, हाँ जी, हाँ।
ये बिल्डिंग जब झुकी उस वक्त लोग रहते थे इसमें?
हाँ, हाँ, इसमें बिल्कुल लोग रह रहे थे। अ, जैसे धीरे-धीरे ही होती है ये प्रोसेस तो।
हाँ।
अब ये नीचे वाला पिलर है ये जिस पे क्रॉस लगाया हुआ है यहाँ पे। तो ये सुबह-सुबह जब डेयरी खुली तो इन्होंने देखा कि ये मतलब अभी कुछ मतलब इस कंडीशन में झुक रही है इस साइड से।
हाँ,
तो उसके बाद इन्होंने सुबह ही खाली करवाना शुरू किया इसको। सारी बिल्डिंग खाली करवाई है सुबह-सुबह, ये साथ वाली भी खाली करवा दी है।
अच्छा।
हाँ, ये जब तक अभी इसमें ये काम चल रहा है, ये वाला काम, इसका लोहे का पिलर दिया जा रहा है इसमें सपोर्ट।
अच्छा,
तो ये काम ख़त्म हो जाता है इनका, तो उसके बाद शायद कुछ दिनों में ये दोबारा से शिफ्ट कर दें लोगों को। तो अभी इनके रिश्तेदारों के पास, अपना फ्रेंड्स के पास चले गए हैं सारे।
ये आप जो आसपास में लोग रह रहे हैं, जैसे कि आप यहाँ रहते हैं, आप लोगों के लिए कितना बड़ा सिक्योरिटी का सब्जेक्ट है, कंसर्न?
नहीं, हमारे लिए तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, और फिलहाल ऐसा भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है कि हमें कुछ प्रॉब्लम होगी इसको लेके। जैसा कि आप देख ही रहे हैं काम चल रहा है, तो ये काम कंप्लीट हो ही जाएगा आजकल में।
पर अगर बिल्डिंग गिर जाता है, क्योंकि आपका तो सड़क के ठीक इस पार घर है, इसलिए
तो हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। तो है इस चीज़ को लेके थोड़ी तो प्रॉब्लम है, पर ऐसा कोई ज़्यादा खास मतलब डर जैसा कुछ वो नहीं है, क्योंकि अभी इन्होंने मतलब कुछ होता उससे पहले इन्होंने डिसीज़न ले लिया, देख लिया चीज़ों को, भाई हो सकता है कुछ दुर्घटना हो सकती है, तो इन्होंने काम भी स्टार्ट करवा दिया है टाइम रहते ही, तो ऐसी कोई घबराने वाली बात नहीं है।
मैं बाकी लोगों से भी बात करूंगी, आ, आपसे बात करना चाहूंगी कि बिल्डिंग झुकी पता चल गया, ये बड़ी दुर्घटना भी हो सकती थी, ये मेजर कंसर्न है सुरक्षा को लेकर यहाँ जो लोग रहते हैं।
जी। हाँ, ये सुरक्षा के लिए हाँ, जब हम लोग के पता चला मॉर्निंग में सो के उठे सब, तो बोले कि सब बिल्डिंग हिल गया, बिल्डिंग हिल गया है, विंडो से मतलब गैपिंग आ गया है, गैपिंग आ गया है, तो बहुत दिक्कत हुई। फिर प्रशासन को फ़ोन किया गया, फिर प्रशासन आई यहाँ, तो लगाई वहाँ सब लगाई, गेट बंद कर दी कि इधर आना मना है। वो सब देखने लगे कि नहीं अब कॉल किया जाए, सबको खाली करवाने पड़ा, अगल बगल बिल्डिंग को खाली करा देने दिया गया।
क्या नाम है आपका?
मेरा रघु कुमार नाम।
रघु नाम है। आ, इस तरीके की बिल्डिंग्स में जो मेजर स्टेप्स लिए जाते हैं, आपको क्या लगता है वो लिए गए थे या नहीं लिए गए थे?
नहीं, लिए गए हैं, प्रशासन के थ्रू लिए गए हैं, तो प्रशासन ने फिर जुगाड़ करवाए, तो सारा सब आए, बिल्डर्स लोग आए, तो सारा सपोर्ट के लिए सारा लग रहा है यहाँ।
और सब देख रहे हैं, अभी प्रशासन लोग फुल सपोर्ट में है बस।
ठीक है, शुक्रिया बातचीत करने के लिए। तो ये वो आ, लोग हैं जो ठीक सामने वाली बिल्डिंग में रहते हैं और जिन्हें सबसे पहले पता चली। हालांकि आपको मैं बता दूं कि इस बिल्डिंग में चार फ्लैट्स जो है वो बनाए गए हैं और ये आपको सामने नज़र भी आ रहे होंगे। चार नहीं बल्कि पांच फ्लैट्स हैं जो यहाँ नज़र आ रहे हैं, लेकिन यहाँ जो लोग रहते थे उनको कहीं और शिफ्ट कर दिया गया है ताकि काम जो है वो हो सके। लेकिन ये एक तरीके से कहा जाए तो बड़े बड़े ख़तरे को टाला गया है, यानी बड़े ख़तरे से बचाया गया है लोगों को, क्योंकि ये बड़ा ख़तरा इसलिए हो सकता था, आसपास के बिल्डिंग्स को भी इससे दिक्कत हो सकती थी। फिलहाल यहाँ काम चल रहा है और मरम्मत अस्थायी तौर पर करने की कोशिश की जा रही है। सहयोगी दुर्गेश साहू के साथ Nidhishree, A B P news, new Ashoknagar, Delhi.